हेलो सो सोगत आपका हिंदी कॉमिक वर्ल्ड में चापर मैंच आपके लिए लेकर आया हूँ एसे आर्टिफेक्ट्स जो कि मारोल कॉमिक उनिवर्स में तभाही मचाने के लिए जिम्मेदार हो सकते हैं याने कि हम बात करेंगे 10 पावरफुल आर्टिफेक्स की जिनका ओरिजिन लगबग कॉस्मिक है लेकिन उन में से कुछ अभी तक MCO में इंक्लूड नहीं किये गए हैं तो जादा टाइम नगावाते होई आज का वीडियो शुरू करते हैं लेकिन वीडियो शुरू करने से प बहुत समय से मारोल फैन्स जानते हैं कुछ आर्टिफेक्स के बारे में जैसे कि इंफिनिटी गाउंडलेट और इंफिनिटी स्टोन्स और बाकी भी बहुत सारे लेकिन कुछ ऐसे है जो कि MCO के अलावा मारोल कॉमिक्स पढ़ते ही नहीं लेकिन आज उनके बारे में ये वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाला है ताकि वो अपने फैवरेट आर्टिफेक्ट को लेकर या फिर फैवरेट हिरो को लेकर उसे उसके साथ मर्ज कर किसी और्ग अपनेंट के साथ तो सबसे पहले 10 नमबर पर आता है मैंडरिंस रिंग यह वही रिंग्स है जो हमें थोड़े दिनों बाद शैंक्ची के मूवी में दिखने वाली है शैंक्ची जो कि एक विलन का बेटा था और उसी विलन के पास याने कि मैंडरिंग के पास 10 मुल धैंरिंग्स है और कोरे कोई आम रिंग्स नहीं है जिसे की ज्यों फिर दृटिटिमेट पावर की जिसमें से हर एक रिंग उसे हर एक एबिलिटी और हर एक पावर प्रोवाइड करती है और यह सबसे पहले फाउंट की गई थी एक विलन के जरीए चाइना के एक वैली में और उसने लगबग एक एलियन क्राफ्ट तबा कर दिया था जो कि ड्रैगन लाइक क्रीचर्स थे एलियन क्रीचर्स जिसे मैकलूंस क को वाइड करती है और मेंडरिंग के इन रिंग को पहनने के बाद उसकी कॉंश्यसनेस इनके साथ मर्च जाती है और इसी वज़े से वह इन टेन रिंग्स को अपने मन मुताबिक यूज कर पता है नेक्स्ट है वाजर्स आय तो यह कॉस्मिक आर्टिफेक्ट है जो कि कॉस् जो कि एक वाचर है और यह कॉस्मिक पिंग है जो कि मून पर है अर्थ के मून पर लेकिन यह सिर्फ मार और कॉमिक्स में है आप सच में मून मर दूनने जाना और और औरिजिनल सिंग के स्टोरी लांग के बाद उटू मारगल हीरोस को मरे होया आलत में मिला उसकी आके निक के लिए अलाव करती थी यानि के वो वाचर की तरह ही सब इवेंट्स देख सकता था अल्टिमेट नलीफायर अल्टिमेट नलीफायर एक कौस्मिक वेपन है जो कि मार्वल उनिवर्स में बहुती खतनाक माना जाता है और ये सबसे पहले देखा गया फैंटिमेट नलीफायर चुराया गया हुमन टॉर्च और उटू के जरीए और ये आगे काम आया रीड रिचर्ड के जिसने इस हत्यार का इस्तिमाल करके गैलेक्टर को धमकी दी और गैलेक्टर को डरा कर उसे अर से दूर बेज दिया और बस इतना ही नहीं बलकि ये आर्ट आल पावरफुल कॉस्मिक वेपन है अगला है कॉस्मिक क्यूब कॉस्मिक क्यूब नेक्स्ट आर्टिफेक्ट है हमारी लिस्ट में और इसके काफी सेवरल सवर्जन देखे गए है और यही कॉस्मिक क्यूब हमें देखने को मिली है मारल कॉमिक्स में कैप्टन अमेरिका मे जिसकी वज़े से कैप्टन अमेरिका सूपर सोल्जर बना और ये कॉस्मिक क्यूब रियलिटी अल्टरनेटिंग एनर्जिस प्रोवाइड करती है जो की वेयंडर के पास है तो इस वज़े से ये एक most powerful weapon है और most recent कॉस्मिक क्यूब का इवेंट है सिक्रेट एमपायर जहापर sent जो की कॉस्मिक क्यूब का था इसे कोबिक कहा जाता था जिसकी मदद से हाइट्रा ने कैप्टन अमेरिका को अपना वफादार बना लिया लेकिन आकर में स्टीव रोजर्स ने कोबिक को कन्वेंस कर लिया कि वो वापस सब कुछ ठीक कर दे अगला है quantum bands तो ये एक powerful weapon है comic universe म quantum bands design किये गए इयोन के जरीए जो की use किया जाता है protector of universe के लिए और जैसे ही कोई इसे पहनता है तो इयोन के ये artifacts उसे बहुत सारी powers प्रोवाइड करते हैं और of course इन्हें कहा जाता है कॉसर और ये bands सिर्फ welder को कुछ powers ची नहीं बल्कि बहुत सारी abilities भी प्रोवाइड करते है जैसे कि energy drive करना quantum realms से बले ही ये एक quantum artifact हो लेकिन फिर भी ये बहुत ज़्यादा powerful है और ये electromagnetic spectrums warm holes open करने के लिए और space के तुछ travel करने के लिए साथ-जाथ energy detect करने के लिए और जिन्होंने इस bands को पहना है उस welder को protect करने के लिए काम में लाए जाते है अगला है Phoenix Blade हमने Phoenix Force को देखी चुके है एक्समैन की movies में और साथ ये साथ इसका origin भी उसी की तरह है ये एक powerful sword है Marvel Universe में इसका origin कॉस्मी की है Phoenix का दूसरा welder हैने के रुक्षीर जिसका वेपन था एक sword और रुक्षीर ने काफी समय तक इस Phoenix Force को अपने अंदर समागे रहा था और इसी के साथ शियार अंपायर तबाह हो चुकी थी लेकिन जब Phoenix Force रुक्षीर को छोड़ गई तब उसका कुछ इससा इस वेपन के साथ ब बाटने लगे अगला आर्टिफेक्ट है Galactus Ship यह Ship है एक पूरे सोलर सिस्टम के साइज की और Galactus इसे कहता है टार्टू यह फिर वर्ल्ड शिप और ऐसा नाम उसने किसले दिया यह आगे हम बताएंगे इसका इन्वेशन गैलेक्टस ने किया बिग बैंक के बाद जब उसका पहला वर्ल तबा हो गया तब तबा होए प्लैनेट के रॉम मटेरियल से उसने इसे बनाया और उसका वर्ल जो तबा हो चुका था उसका नाम था टा और उसे अपने होमेश जैसा ही फीलो इसलिए उसने इसे नाम दिया टाटू और इसी के साथ उसने अपनी शिप में था और वो तबाह होने के बाद जो सारा प्लैनेट्स का रॉम माटेरियल बचा उसके साथ ही गैलेक्टस ने इस शिप को फॉर्म किया यहने के गैलेक्टस एक बहुत ही एल्डर बींग है अगला है इंफिनिटी जैम्स हम इनवे देखे चुके है ऐवंजर इंफिनिटी वार में और एंडड़ गेम में जिसे कि थैनोस ने बड़े ही चालाके से हासिल कर लिया और अपनी विश्प पूरी करने के लिए उसने उनको एक साथ रखा और उसने उसे एक साथ रखा के से तो अगला आर्टिफेक्ट है इंफिनिटी गाउंट लेट और थैनोस ने उन 6 जेम्स को इंफिनिटी गाउंट जाए लेकिन यह हुआ नहीं मार्वल के सुपर हिरोज ने उसे से करने नहीं दिया और कुछ अद तक वो इसमें काम्याबी हो चुका था लेकिन ऐसा हुआ नहीं और यहापर अगर बात चली रही है कि इंफिनिटी गाउंट लेट हमें इंफिनिटी वार में दिखाया दिखें और आखरी और लास्ट है हार्ट अफ दोइनिवर्स थैन व्यशने जो इंफिनिटी गाउंट लेट के साथ किया उसे वह हट अफ दूश्फ के साथ करने की जरुरत नहीं थी क्योंकि उसे चे सब बचने के बाद वह सब दबाब होने वाला था लेकिन हार्ट अफ वो उसे पा लेता तो उसे चुटकी बजाने की भी जरुरत नहीं पड़ती वो सिर्फ सोचता और वो काम हो जाता उसे चुटकी बजाने की तकलिफ उटाने की भी जरुरत नहीं पड़ती और इसी वज़े से Heart of the Universe सबसे पावरफुल वेपन माना जाता है मार्वल यूनिवर्स में अगर एमस्यों में यह कई पर अपियर हो जाए तो इसकी बैटल बहुत खतरनाक होने वाली है क्योंकि यह बहुत ही फेमस और बहुत ही डेंजरस वेपन हैं मार्वल यूनिवर्स में एक बार ऐसा हो भी चुका है कि तैनॉस ने पूरी पावर्स पर कत्म होता है तो आप मुझे कमेंट करके बता है कि आपको वीडियो कैसा लागा अगर आपके पास ऐसे ही कोई इंट्रेस्टिंग स्टोरीज हो या फिर इंट्रेस्टिंग टॉप रैंक टॉपिक्स हो तो भी मुझे कमेंट करें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना बूले और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो भी अड़ लाइक कर सकते हैं लेकिन वज़ा पता कि तक कि मैं अगले वीडियो में वो गलती ना कर पाओ तो भिलते हैं अगले वीडियो में तब